आए ये बिजनेस कम्बिनेशन, बेसिकली ये कम्बिनेशन ही है ना कि आप एक कंपनी है जो है, नीचे आपके तीन चार कंपनी हैं जिनको आप मिला रहे हैं, तो ये बिजनेस कम्बिनेशन, बहुत सारी एग्जाम्पल हैं पाकिस्तान में। आ, मैं कोट कर दूं तो आप देखें, मिल्लत ट्रैक्टर की आगे चार कंपनियां और हैं और उनमें एक तो दुबई में है, तीन पाकिस्तान में है। अच्छा ज़रूरी, अच्छा उनमें उनके किसी में सेवेंटी फाइव परसेंट शेयर्स हैं, किसी में फोर्टी सिक्स परसेंट शेयर्स हैं, किसी में सिक्सटी फोर परसेंट शेयर्स हैं, लेकिन वो सब की सब सब्सिडरी, क्यों कि मिल्लत ट्रैक्टर जो है उनकी पॉलिसी मेकिंग में रोल प्ले करती है। तो कम्बिनेशन ऑफ बिजनेस में I F R S three जो है is companion to I to standard twenty seven. तो ये क्योंकि स्टैंडर्ड ट्वेंटी सेवन और ये I I S I F R S three जो है ना, ये असल में सेम चीज़ ही है। उसमें वो बता देता है कि जी इस तरह से भी कम्बिनेशन करके आप कंसोलिडेटेड अकाउंट्स बना सकते हैं। Holding and subsidiary remain distinct but in economic substance they can be regarded as a single unit, that is a group. जैसे मैंने बताया शुरू में कि हर कंपनी अपने अपने अकाउंट अलग अलग बनाएगी, पूरे हर साल जैसे बनाती है, उसको ऑडिट भी करवाएगी, सारा कुछ होगा, लेकिन जो पेरेंट कंपनी है उसका ज़िम्मा है कि जी वो इन सारी कंपनीज़ के अकाउंट्स को लेकर क्लब करके ग्रुप अकाउंट्स बनाए, और ग्रुप अकाउंट्स की भी ऑडिट होता है, यानी उनका तो ऑडिट हो ही रहा है लेकिन ग्रुप अकाउंट्स का भी ऑडिट होगा, और उसके पूरे ही वही नोट्स टू दी अकाउंट्स और ये वो। बल्कि अगर आप देखें जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, अगर देखें तो उनके जो ग्रुप अकाउंट्स ही बना रहे हैं वो सेपरेट अकाउंट सबमिट नहीं कर रहे हैं, उसके साथ अलग से नहीं बनता है लेकिन पब्लिश नहीं कर रहे हैं, पब्लिश में ग्रुप अकाउंट्स ही कर रहे हैं। अच्छा, group accounts as I said combination of all holding, subsidiary, sub subsidiary and so on. The key principle underlying group accounts is the need to reflect the economic substance of relationship. यानी आप, मैं आपको और एक एग्जांपल समझा दूँ ये बात कि देखिए अगर आप टेक्सटाइल में हैं तो आप जिनिंग में भी, यानी फ़र्ज़ करें आप कपड़ा बनाना चाहते हैं तो आप पीछे जाएं धागा बनाने वाली कंपनी को भी ले लें और उससे पीछे जाएं जिनिंग कंपनी को भी ले लें, और अगर उससे भी आगे जाना चाहते हैं तो कपड़ा बनाने वाली आगे मेडअप्स में चले जाएं। तो ये जो ग्रुपिंग है ये अलाउ है, और इसमें आप ये सब्सटेंस ऑफ रिलेशनशिप, यानी फिर आप एक ग्रुप बन जाते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप उसी इंडस्ट्री के साथ ही करें, नहीं, ये भी पॉसिबिलिटी है कि आप एक इंडस्ट्री से दूसरी इंडस्ट्री में चल रहे हैं, उसको भी आप ग्रुप का हिस्सा बना सकते हैं, लेकिन इतना डिफरेंस नहीं होना चाहिए कि वो आपस में कंपेटेबल बन ना पाए। मसलन देखें, अगर आप कोई एरोप्लेन कंपनी के साथ कंसोलिडेट करना चाहेंगे तो नो, पॉसिबल ही नहीं है। जो एयरलाइन कंपनी है वो तो एक अलग से चीज़ है, इसी तरह इंश्योरेंस कंपनी के साथ करना चाहेंगे वो एक अलग से चीज़ है, तो इनको आप इकट्ठा नहीं कर सकते।
One of the main methods of doing consolidation using a purchase method, commonly known, formerly known as acquisition method. अब ये जो मेथड है ना सब्सिडियरी और होल्डिंग का, तो यही एक मेथड है कि आप इसको परचेज मेथड या जिसको हम प्रीवियसली कहा करते थे एक्विजिशन मेथड, यही मेथड है। लेकिन इसके अलावा भी मेथड है, लेकिन वो स्टैंडर्ड ने आकर स्टॉप कर दिया है। उसमें the pooling of interest method, merger method is abolished, यानी स्टैंडर्ड ने ये ख़त्म कर दिया। यानी उसमें क्या होता था कि जो पेरेंट कंपनी है जब सब्सिडरी को ख़रीद रही है तो बजाय इसके कि उसको कैश पेमेंट करने के मेजोरिटी शेयर्स अपने उसको दे देती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो शेयर आपके पास थे, जो अब जिनको शेयर गए तो उससे वो तो सेम रह गए। आपने चूँकि शेयर के बदले में शेयर लिए तो आपने पैसे पैसा दिया कोई नहीं, लेकिन उस सूरत में ये कि आप हंड्रेड परसेंट एक्वायर कर लेते तो मर्जर हो जाती है। ये मर्जर और ये टॉपिक ही अलग है, उसको बाद में देखेंगे, और बल्कि इस कोर्स का तो हिस्सा वो नहीं है, लेकिन हमने सिर्फ कंसोलिडेशन तक ही रखना है। अच्छा, इसमें अब एक जो वर्ड है जी गुडविल, ये भी एक बड़ी डिफ़िकल्ट चीज़ है टू गेट इनटू it, कि गुडविल असल में तो आसान लगता है गुडविल कि अच्छी रेपुटेशन हो तो गुडविल बन जाती है। Goodwill acquired in a business combination represent a payment made by the acquirer in anticipation of future economic benefit from the assets they are capable of being individually identified and separately recognized. Goodwill एक, एक ऐसा एसेट है जिसकी वैल्यूएशन करना बड़ा मुश्किल है, और ये हमेशा जब आप कोई परचेज़ करते हैं उसी वक्त इसकी डिसीजन होता है कि अगर आप इसकी वैल्यू से ज़्यादा पेमेंट कर रहे हैं तो you are paying for the goodwill. तो अगर आप किसी कंपनी को ख़रीद रहे हैं तो उसके एसेट की नेटवर्थ जो है उससे अगर आप ज़्यादा पैसा पे करेंगे तो वो आपकी गुडविल है। अच्छा, ये भी पॉसिबिलिटी है कि आप गुडविल क्रिएट के बजाय, गुडविल के बजाय नेगेटिव गुडविल हो जाए, यानी आप कम पैसे देकर ज़्यादा एसेट ख़रीद लें, तो ये भी पॉसिबल है। लेकिन ये उसी सूरत में उसको हम कहेंगे भी negative goodwill is produce the identification and measurement exercise should be repeated. अगर ऐसी सिचुएशन है कि आप कंसिडरेशन जो पे कर रहे हैं वो कम है और जो एसेट्स आप ख़रीद रहे हैं वो ज़्यादा है, तो ये एक नेगेटिव गुडविल है। और नॉर्मली इसके बारे में है कि जी आप इस एक्सरसाइज को रिपीट करें कि आपने जो वैल्यूएशन की उन एसेट्स की कहीं ज़्यादा तो नहीं कर दी, तो आपको फिर उनको रिपीट करना पड़ेगा। लेकिन फ़र्ज़ करें फ़र्ज़ करें आपने सही वैल्यूएशन की है तो इन that case फिर वो आपकी नेगेटिव गुडविल है और इसको आपको फिर बैलेंस शीट में अलग से दिखाना पड़ेगा, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में चेंज इन इक्विटी स्टेटमेंट में अलग से दिखाना पड़ेगा कि ये हमारी ओ और अदर अदर कॉम्प्रिहेंसिव इनकम है और इसको है। एक दूसरी बात ये भी है इसमें, तो गेन और लॉस जो है उसको दिखाना तो पड़ेगा। अच्छा, जहाँ तक गुडविल की बात है, ये जनरली होता ये है कि इसकी हर साल के एंड पर उसकी हम एक टेस्ट करते हैं कि इसमें कोई इम्पेयरमेंट आई है कि नहीं आई। नॉर्मली उसको हम ग्रेजुअली इम्पेयरमेंट के साथ राइट ऑफ करते चले जाते हैं, लेकिन अगर पहले से ओसीआई है तो पहले उसके अगेंस्ट एडजस्ट होगा, otherwise profit and loss account को गुडविल जो है वो चार्ज होती चली जाएगी। अच्छा, अब इसमें देखिए सिंपल इलस्ट्रेशन है। Purchase consideration one million, net assets जो है वो एट हंड्रेड थाउजेंड है और आपका एटी परसेंट शेयर है तो सिक्स फोर्टी बना आपका शेयर एसेट्स में। आपने वन मिलियन पे किया तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी जो है वो आपकी गुडविल है और ये आपको दिखानी पड़ेगी बैलेंस शीट में, कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट में कि that is the goodwill on acquisition. और अगर आपकी नेट आइडेंटिफाइड एसेट्स फिफ्टीन मिलियन है और फिफ्टीन हंड्रेड थाउजेंड है और परचेज का स्टिल वही है, तो इस केस में फिफ्टीन का एटी परसेंट वन पॉइंट टू, तो आप देखें टू थाउजेंड टू हंड्रेड थाउजेंड जो है वो आपकी नेगेटिव गुडविल, इसको आप ओ सी आई में दिखाएंगे। At the end of every year impairment test should be done, any loss to the charge to the profit and loss account. अब ये जो परचेज कंसिडरेशन का कॉन्सेप्ट है, इसमें भी बात थोड़ी सी समझ लें कि हमें जब भी किसी कंपनी के as a holding company share ख़रीदने जा रहे हैं तो हम उसके एसेट्स की फेयर वैल्यू कैलकुलेट करवाते हैं, यानी सही पैसे दे रहे हैं या कि ज़्यादा कम तो नहीं दे रहे हैं, तो इसलिए ज़रूरी है कि वो उसकी फेयर वैल्यू करवाएं। और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में ज़रूरी नहीं कि आप सिर्फ कैश पे कर रहे हैं, आप कंसिडरेशन में अपनी कंपनी का कुछ शेयर भी दे सकते हैं और उसकी जो कॉस्ट है, यानी जितने पैसे आपको लगे हैं उन कंपनी को अक्वायर करने में, वो सारे के सारे। लेकिन उसमें कुछ एग्जेम्पशंस हैं कि आप फ़र्ज़ करिए जो शेयर इशू कर रहे हैं या जो बार्गेन करवाया है इस कंपनी के शेयर ख़रीदने में, उसकी जो फ़ीस है वो शामिल नहीं, लेकिन अगर कोई हायर करते हैं आप लीगली समबॉडी एल्स, तो उसको जो फ़ीस पे करेंगे वो शामिल होगी। इसी तरह कंटिजेंट कंसिडरेशन होती है कि आपको बाद में देने पड़े कोई पैसे तो उसको भी हमें शामिल करना पड़ता है, प्रोवाइडेड कि ये कॉन्ट्रैक्ट का हिस्सा हो। और इसी तरह डेफर डेफर्ड कंसिडरेशन भी है। डेफर्ड का मतलब है दो साल के बाद हम आपको इतने पैसे और देंगे, तो उस सूरत में उसकी फिर हम प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे और वो भी उसमें शामिल करेंगे। तो टोटल को देखेंगे कि टोटल कंसिडरेशन हमारी क्या है और उसको फिर कंपेयर करेंगे जो एसेट्स आप, जो नेट एसेट्स आपके हिस्से के हैं, यानी एटी परसेंट, और उससे देखें कि आपकी गुडविल है या बैडविल है। So full goodwill can be calculated and share with the N C I, non controlling interest के साथ, तो पूरी गुडविल जो है वो कैलकुलेट करेंगे। Thank you very much.